जैहिन देखे एथनॉल ब्लेंडिंग क्या होता है और इसके लिए फ्लेक्सी फ्यूल ही क्यों जरूरी है इंजन में क्यों बदलाव किये जाते हैं और इसके मद्दे नजर भारत सरकार चीनी के निरियात पर पूरी तरह बैन लगा दिया है जबकि भारत के पास वर्तमान समय में आठ मिलियन टर्ण चीनी गोदामों में रखा हुआ है अर्तार भारत के पास चीनी की कोई कमी नहीं तो पूरे चीजों को हम समझते है देखिए एथनॉल ब्लेंडिंग मतलब क्या होता है पेट्रोल में जब इथनॉल मिला दिया जाता है इथाईल अल्कोहल तो उसे मि 20% इसमें एथनॉल मिला देना है और एथनॉल मिलाने की किरिया को एथनॉल ब्लेंडिंग करते हैं ऐसा क्यों किया जा रहा है क्योंकि भारत के पास पहुँ ज्यादे ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री है हमारे पास दुनिया में थार्ड नंबर पर हम लोग आते हैं ऑटो हर साल हम लोग निर्यात कर देते हैं तो हम लोग के पास जो 26 मिलियन जो बच रहा है यहां पर टोटल ओवराल मतलब अगर भारत में देखेंगे तो लगब 20 मिलियन गाडियां हर साल बन रही है और उसमें जो फ्यूल पढ़ रहा है वो पेट्रोल से आ रहा है और पेट्रो कर पेट्रोल पंप तक पहुंचाया जाता है इसने क्या है कि हम लोगों का एक बहूत बड़ा पैसा बीदेसियों के पास चला जाता है कच्छा तेल खरीदने में आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं कि भारत सरकार परती साल कितना बीदेसी लोगों को यानि गल्फ कंट्र जाता है हम लोग टेक्सपियर का पैसा बीदेसियों के पास जला जाता है जो केवल जमीन से निकाल के पेट्रोल दे देते हैं अब सोचीह ना जिसका पैसे का हम 20% कमी आएगी आईगी निकालते रहीगा इसका 20% कितना जादे होता है इसे लिए हम लोग एथेनॉल को कर रह और दीरे-दीरे करके 80% कर देंगे तो 80% कर देंगे तो इन लोगों पईसा देनी की जरूएत क्यों है एतनोल हम लोग खुदी बना सकते हैं इन लोग को इतना टेकनोलजी नहीं है एतनोल जो होता है इसका आयूपीएसी नम यही आता है सराब में भी इतनोल ही मिलाए गया रहता है और जो हम लोग देखते होंगे सेनेटाइजर होता है उसमें भी दिखेगा 70% इतनोल लिखा रहता है सेनेटाइजर में भी एतनोल ही होता है इसे फर्मेंटेशन यानि किडवन विदी द्वार बनाय जाता है और इसे पेट्रोल में क्या किया जाएगा मिक्स कर दिया जाएगा टार्गेट है 20% को मिक्स करने का अगर यह सक्सेस हो गया तो इसे बढ़ा के हम लोग 50% भी ले जा सकते हैं लेकिन जब बढ़ाएंगे लोग तो उसके लिए हम लोगों को अपने इन्यन मे आते हैं और उसमें जो फ्यूल पड़ेगा फ्लेक्सी फ्यूल तो भारत सरकार कभी सकत निर्देश देने वाली यह कंपनियों को कि उनको एक टाइम लाइन दे दिया जाएगा कि इसके बाद आपको फ्लेक्सी फ्यूल वाले इंजन यानि फ्लेक्स इंजन ही बनाने दूसी तरह सरकार भी इन लोग को अभी वार्निंग दे रही है फिर कभी सकत आदेश देगी उसके बाद एकपर फैसला सुना देगी तो सारी कंपनियों को अपने बीए सिक्स के जगा फ्लेक्सी फ्यूल डालना पड़ेगा इससे काफी जादे फाइदा होता है फ्लेक्सी ब्लेंडिंग और इसके लिए हम लोग को एथनॉल का प्रेडक्शन बहूत बढ़ाना पड़ेगा प्रती वर्स पांच सो कोरोड ली्टर एथनॉल का उत्पादन करना पड़ेगा सोचिए 500 कोरोड लीटर अब इतना एथनॉल का उत्पादन करेंगे तो रोजगार भी मिल तो आप यह मत देखिए कि 500 करोल लीटर परती वाद इससे डिरेक्ली और इंडरेक्ली बहुत लोगों को रोजगार मिलेगा क्योंकि उसका पूरी तरह सप्लाई चेन बन जाएगा कैसे कि एथनॉल बनता कैसे अनाज को सड़ा कर यानि जो हम अनाज भेगते हैं उसी को सड़ बना लेता है मक्का मक्का जो है इसका कोई भाव नहीं मिलता है 6 रूपय किलो किसान का मक्का सरकार को किसान बेचने के लिए मजबूर हो जाए 6 रूपय किलो अब उसको ना छुपाया कई से जाता है किसानों को बेकूब कैसे बनाए जाता है तो सरकार कहती है हम 6 रूपय प्रती सो केजी यानि प्रती क्विंटल खरीद रहें और जब हाल है बाइया तो किसान को सो रुपिया के भाव कुंची बताता है एक किलो का बता नो आम आदमी को भी समझ में आता कि तब लोग सवाल उठाएंगे कि किसानों का इतना दूरदसा क्यों है आप सोचिए आप ए इस मक्के का उपयोग किया जाएगा एथनॉल बनाने में तो किसान भी अपना बढ़ी आदम में बेचे गए हाँ पर क्योंकि इसका प्रोडक्शन होने लगेगा जो कोई बोलता ने यह जल्दी हमारे या पराली जो जला दिये जाता है धान की भूसी जो होती है या फिर ज बुक्तान करने के लिए पैसा हमारे किसानों के आ जाएगा किसान आगे बढ़ेंगे हमारे उनके बाल बच्चे पढ़ेंगे वो भी आगे बढ़ेंगे आप तो यह देश के लिए काफी अच्छा होगा इसलिए भारत सरकार को इस पर बहुत जादे मतलब में प्राइम फो बहुत जाएगा उसका प्राइस बढ़ जाएगा तो भारत सरकार को एथनौल चीनी दोनों को बैलेंस करके रखना है इसलिए भारत सरकार ने चीनी के निर्यात पर बैन लगा दिया का कि हम चीनी बेचेंगे ही नहीं क्योंकि फिलहाल जो चीनी है उसी को हम लोगी स्टॉक करके रखेंगे ताकि हम जो आने वाले सीजन में जो गन्ना निकलेगा उसे जादे तर गन्ने को एथनौल प्रांट में भेजा जाएगा अब उस जादे तर को भेज देंगे चीनी के लिए नहीं बचेगा भारत में महांगा हो जाएगा इसलिए इस पर निर्यात पर रोक लगा गया हाला कि भारत में चीनी का प्रोड़क्शन बहुत जादे है चीनी का प्रोड़क्शन 35 मिलियन टन है हम लोग के पास चीनी का प्रोड़क्शन हाला कि इसका उत्पादन जो है वह 27 मिलियन टन है यानि 8 मिलियन टन एक्स्ट्रा हमारे पास है 35 मिलियन टन यहां चीनी और जो पैकेट वाली समाने बिखते हैं कभी मंच तुका दुकाई कीट कैट टूटकेट इस सब छोटका लाकवा जादे जानता होगा सब हम लोग को कुछी पता ही सब अब वे सब को तो यहां पे जो है न यह इस वह में चीनी पढ़ता है टो चीनी का हमारे हाद डिमांड बहुत जाद है 27 मिलियन टन परती वर्स डिमांड है तो हम लोग के पास 35 मिलियन टन उठ्वादन है 27 स्रेक्राइब shooting में अबंच की समस्ताइब बहुत है रखते में आफे बहूटवर वे अफैनग कहते हैं किना शाहते हैं इसे ही खाजाות जाता है उसलिए भारत फंपर्कार क्या की है future planning में balance नगर बढ़ा है महंगाई का और supply का इसलिए इस पर बैन लगा दिया गया अभी आप देखे होंगे चीनी पर बैन लगा दिया गया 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 चावल पर बैन लगा दिया क्योंकि तूटे हुए चावल से भी methanol बन जाता है अभी तुर्की जो है वह अमेरिका को balance करके चल रहा है USA को चिड़ाने के लिए क्योंकि तुर्की जो है रूस से सटा हुआ है और रूस के पास गेहूं की कोई दिक्कत नहीं है और रूस के इस एरिया में चेचन्यावले एरिया में आराम से ट्रॉक से गेहूं आ सकता है तुर्की में तो यह एक इसी बहां ने हम तुर्की देख रहा है रूस से वियपार बढ़ा लेंगे और अपने आपको हीरो बनने के लिए भारत का यह हूं वापस कर दिया है यही गल्ति किया था मलेसिया यही गल्ति किया इंडोनेशिया पाम ओएल को लेकर इनको घमंड हो गया ता पाम आपा आज इनका पॉआ माइल कोई खरीद ही नहीं रहे हैं तो यह लोग को कर रहे हैं कि पॉआ माइल खरीद लो नहीं दिखाना चाहिए इनको जादे इगो इनको महेंगा पड़ जाएगा वहाँ पर मतलों कोन मार हम लोग गोदाम का कमी है तो आप यह समझ गया होंगे कि इसको भी फाइदा होगा फॉरें रिजर्व बचेगा और आप लोग के लिए जो इतना भी अप्लिकेशन से क्लासे जहें वो सब इन्रोल कर दिये गां दुबारा एक्सेस दे दिये जाएगा आप लोग को और यह अभी नए बैचेज काफी ज्यादे आ आप लिकेशन पर आप लोग को जिनका भी नियर में एक्जाम है वो लोग जाके इस पर इन्रोल हो जाएगे आप लोग को खांसर ओफिस्यल अप्लिकेशन पर और जितना जल्दी से जल्दी हो आप लोग कहीं जल्दी जल्दी सेटल हुए नोखरी लीजे और जल्दी से माबाब का सपना हैं